नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रतीक, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल।
तो भाई चैनल पर आप सभी ने ऐसे कई सारे वीडियोस देखे होंगे जो गाड़ियों के मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट के ऊपर या फिर उनमें बार बार आ रही प्रॉब्लम्स के ऊपर बनाए गए थे और इसमें कई सारे कंपनियों की गाड़ियां शामिल थीं। इन सभी केसेस में ओनर गाड़ी से और कंपनियों से काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए थे और नॉर्मल सी बात है, जब ऐसा सिचुएशन क्रिएट होता है तो लोग फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं क्योंकि उनका टाइम भी वेस्ट होता है और पैसे भी वेस्ट हो जाते हैं। लेकिन क्या हो जब कंपनी की लापरवाही की वजह से किसी की लाइफ बिल्कुल थम जाए या कहिए उसके लाइफ में ऐसा फेज आ जाए जिसके आगे गाड़ी, पैसा, टाइम कुछ भी मायने ना रखता हो। कुछ दिनों पहले मुझे एक मेल आया था। ये मेल महाराष्ट्र से mahindra scorpio n के ओनर मिस्टर विभाकर मिश्रा जी ने शेयर किया था। इस मेल में लिखा था, met serious accident due to mechanical failure of Scorpio N। और इसी के साथ नीचे सर ने लिखा था कि इस मैकेनिकल फेलियर की वजह से मैंने अपना एक पैर खो दिया। ये देखकर मुझे शौक लगा कि ऐसा सिचुएशन कैसे क्रिएट हो गया। हालांकि इसी बात मैंने सर को कॉल किया और उन्होंने शुरू से लेकर अंत तक सारी चीज़ें मुझे बताई कि उनके साथ क्या क्या हुआ है। और यह सुनकर मैं और भी ज़्यादा हैरान हो गया क्योंकि ऐसी चीज़ें अभी तक मैंने सिर्फ मूवीज़ में सुनी थी। तो ऐसा क्या हुआ विभाकर मिश्रा जी के साथ, मैं आपको कॉल रिकॉर्डिंग के माध्यम से सुनाऊंगा और ये रिकॉर्डिंग थोड़ा लंबा चला जाएगा। हालांकि अपने हिसाब से मैंने मेन मेन पार्ट कट कर लिया है। वैसे तो 1 घंटे से भी ऊपर की रिकॉर्डिंग है ये, लेकिन इसे छोटा कर दिया गया है।
मैं जा रहा था, actually it was a plan journey.
हम्म
तो मैं पुणे से जा रहा था नागपुर।
हम्म
नागपुर में नाइट स्टे के बाद मेरा प्लान था मैहर जाने का। You probably would be aware of, माता का दर्शन करो। मतलब कैसा है पहला ट्रिप, थोड़ा फर्स्ट डे ऑफ रश है तो लंबा कवर करें।
हम्म हम्म
रिटर्न प्लान की हम ईस्टर्न एक्सप्रेसवे भी देखेंगे। तो हम तो जा रहे थे इधर से, नई गाड़ी थी, स्कॉर्पियो एन थी, 4x4 Z8, हाँ मैनुअल ट्रांसमिशन डीजल।
हम्म हम्म हम्म।
ये मैंने जुलाई में लिया हुआ था। तो इनफैक्ट मैंने अक्टूबर में तमिलनाडु एक ट्रिप किया था, तभी इनका एक इशू सरफेस हुआ, लोगों का व्हील डिसलॉग हो रहा था।
अच्छा।
3-4 केसेस थे जिसमें टीम बीच में भी देखेंगे तो मिल जाएगा आपको। ड्राइवर साइड का फ्रंट व्हील बाहर आ जाए चलते हुए।
हाँ, ये मैंने एक केस तो देखा था मैंने शायद स्कॉर्पियन का ही।
एक देखा, हाँ नहीं, पहला केस को इन्होंने डिक्लाइन कर दिया, that was from Thane. They said कि नहीं, डिवाइडर से टकराने के बाद ये बाहर हुआ है।
हम्म हम्म।
But second case was very much evident, उन्होंने पार्किंग में उनके साथ ये हुआ था, तो टर्न कर रहे हैं तब तक व्हील असेंबली बाहर आ गई।
अच्छा अच्छा।
So I raised this concern during first service which was in October, and मुझे तभी तमिलनाडु जाना था ट्रिप के लिए। ऊटी तक हम गए थे, ऑलमोस्ट 2,750 किलोमीटर पूरा किया था।
अच्छा अच्छा।
मैंने प्रोएक्टिवली रेज किया, इन महिंद्रा वालों ने बोला कि नहीं नहीं, तो उसमें आपके बैच में इशू नहीं है। एंड then मैं रिटर्न आ रहा था, मेरा 10 दिन का ट्रिप था।
हम्म हम्म
लास्ट डे बैंगलोर से मैं पुणे आने का था, तब इनका कॉल आया कि सर उसका रिकॉल है। इतना कैसा है, I just don't drive, मतलब कह लो आप हाफ मशीन हाफ मैन, तो I equally love my machine, I want to understand, I want to know.
हम्म hmm
It's not like खरीदा उड़ के नीचे क्या है।
hmm
मैंने पास में भी बहुत सारे एक्सपीडिशंस किए हैं, इंडिया अब्रॉड हर जगह चलाई गाड़ी। तो ये इन्होंने 2 दिन गाड़ी रखी, उसमें कुछ और इशू मैंने रेज किया कि बस मैं जब ये आया हूँ ये ट्रिप से, जब इन्होंने रिकॉल के लिए बुलाया था, तो मैं एक्सेलरेट करता हूँ तो आगे से मुझे ऐसा कुछ ग्राइंडिंग नॉइज आ रहा है।
हम्म
Second thing, one more observation was कि जब मैं स्लाइटली 5 डिग्री का भी स्लोप पर टर्न लेकर गाड़ी उतार रहा हूँ, स्टीयरिंग टर्न किया, ये कटाक कटाक आवाज़ आ रही है दोनों तरफ से। कहता कि नहीं सर सब में है। मैं बोला दिखाओ, ये गाड़ियों मैंने देखी, एक 4x4 दिखा, अभी 12,000 से ऊपर चली हुई थी, माइन वाज मेरा सिर्फ चला था 3,750 किलोमीटर, उसमें बहुत स्लाइट आवाज़ थी। मैं बोला यार ये अगर इसमें स्लाइट इतना कम है और इसमें इतना ज़्यादा है तो ये प्रॉब्लम है मेरे हिसाब से गाड़ी में। बट they started convincing, नहीं नहीं सर ये बिल्कुल नॉर्मल है, फला ढिमका। रिकॉल is something, अभी फैक्ट्री से आती है तो आपकी क्यूसी चेक की अलग अलग लाइंस मारी रहती है, ग्रीन ब्लू ऐसे करके हर नट बोल्ट के ऊपर, हर assembled part. I also highlighted किया तुमने 2 दिन गाड़ी रखा बट तुमने कुछ काम नहीं किया है इसके ऊपर, जो कंसर्न है। नहीं, उन्होंने कहा हमने देखा सर, हमने सब कुछ किया है, there is absolutely no problem, हमने सब कर दिया। मैं बोला एक खटाक खटाक क्या आवाज़, बोलता नहीं सर, वो भी उन्होंने पुश किया कि it's a normal. मैं बोला यार नॉर्मल तो नहीं है, मैंने इतनी गाड़ियाँ चलाई हैं। Then they gave कि नहीं सर वो ABS kick होता है। मैं बोला ABS 10 के स्पीड में नहीं किक होती है कभी भी नहीं, let me tell you. तुम कहते हो ब्रेक की आवाज़ है, मेरे हिसाब से बिल्कुल भी नहीं है। Then वो जो ग्राइंडिंग नॉइज था ना, it didn't went ऐसा ऐसा कि गायब हो गया, रिड्यूस बट not ऐसा, तो वो भी मैंने उसको बोला। And everything was in written in second service. Anyway they ensured कि नहीं सर, मैं उनको बोला कि देखो ऐसा है, I will be travelling close to 5000 kilometre का मैं ट्रिप करने जा रहा हूँ over next 20-25 days, it's I will be travelling with my family करके। They ensured नहीं नहीं सब सही है सर, आप जा सकते हैं बेफिक्र होकर।
यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कि मिस्टर विभाकर ने SUV का पहिया निकल जाने वाले कुछ केसेस देखने के बाद महिंद्रा में मेंशन भी किया था, लेकिन उन्होंने साफ मना कर दिया कि आपके बैच में कोई इशू नहीं है। लेकिन फिर भी उन लोगों ने उसी समय गाड़ी को 2 दिन के लिए रिकॉल किया, ऐसे ही चेक करने के लिए। हालांकि गाड़ी में कुछ काम नहीं किया गया। इनफैक्ट कुछ मेजर इशूज रेज करने के बाद भी भाई लोगों ने उसे इग्नोर कर दिया और चीज़ों को सीरियसली नहीं लिया।
Then we started 18 November, Pune से हम चले, एज I said कि नागपुर जा रहे थे। I thought let's join Nashik से। तो नासिक से मैं इनफैक्ट यहाँ से नासिक गया, नासिक से एक्सप्रेस वे ज्वाइन की, ये महामार्ग जो है नई वाली, हाँ समृद्धि महामार्ग।
हम्म, समृद्धि। हम्म
तो इनफैक्ट मैं वाइफ को बता रहा था, सी When I drive, I just don't drive for the sake of because I'm passionate, let's drive and all. Okay.
Hmm.
I do read which road, what kind of road I'm traveling to. दूसरा, I was telling my wife कि इस रोड पे ये बदनाम है एक्सीडेंट के लिए, तो I was just telling her कि क्या फ्लॉ है। So initially I was like observe कि जितने कलवर्ट जो पुलिया ये सब आ रही है, so whenever we are crossing those culvert, it was like for a second गाड़ी हवा में। And I maintain usually I don't go for 120 or so. Family है, 100 स्टेबल, काफ़ी प्लांटेड फील होती है गाड़ी। I said कि 100 is more than enough.
हम्म।
And मैं थोड़ा एक्सपीडिशन ज़्यादा करता हूँ तो I am equally mileage concern, that's what. तो मैं 180 ऐसे चल रहा था।
हम्म।
Then we टुक, हमने पूरे रूट में यूजुअली I plan for कि कितना ब्रेक लेंगे, छोटे बच्चे हैं उनको रिफ्रेशमेंट चाहिए and then we started from there and it was not more than 14 minute. और मैं बच्चे को, अपने बड़े बेटे को, उसको usually the whole intention of buying this vehicle is not कि I will roam around Pune office and all, नहीं, उसके लिए नहीं। It's more for travelling by road, showing them the culture, how, why our food, dressing, everything, language changes after it.
hmm.
हाँ, मैं नॉर्मली कैसा है बैरियर जो बीच का जो भी मीडियन से 2 मीटर इधर रखता हूँ, not as such कि मैं सेकंड लेन में चला रहा हूँ, सो that मेरे पास मैनूवर के लिए टाइम रहे अगर कुछ भी होता है तो।
हम्म।
लाइक अब कोई जबरदस्ती रॉन्ग साइड से घुस रहा है या फिर इधर से कोई सटकर निकल रहा है।
हम्म।
That is what I remember. बेटे को बोला, उसके बाद गाड़ी अचानक राइट खींचती है without giving any warning and I realise second very next, ये सब सेकंड्स में होता है, एंड I feel like कि गाड़ी मेरी ड्राइवर साइड की कॉर्नर डिप मारती है, थोड़ी डिप मारी गाड़ी और एक धाड़ से आवाज हुआ। Very next thing I remember, मैं बैरियर के काफ़ी क्लोज हूँ एंड then उसके बाद धड़ाम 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 गाड़ी, बाद में पता देखा जो वीडियो साइड से आया, बैरियर से लड़ गए। और बैरियर भी बैडली डिजाइन है, वो एक अलग पार्ट है, वो भी आपको मैं दूंगा उसका क्लिप।
हम्म।
वो बैरियर नॉर्मली कैसे होता है, मेटल बैरियर अभी आजकल 2 फीट चौड़ा अंदर रखा हुआ है उन्होंने, वो यूजुअली टर्मिनेट होती है जमीन में, जो एंड आता है वो नीचे झुककर जमीन में जाता है, या फिर सर्कुलर बड़ा सा लोहे का उसमें एक मेटल पीस लगा रहता है। But in this particular case that was not, ये इनका खड़ा ऐसे ऐसे तलवार जैसा खड़ा बैरियर है। हाँ, दुर्भाग्य कहिए कि एकदम उसी पॉइंट पर जाकर, मतलब बाद में जो मैं एसेस कर रहा था तो वहाँ से जितने डिटेल मिले ठीक उसी पॉइंट पर वो बैरियर क्या हुआ, गाड़ी का राइट साइड का हेडलाइट की तरफ से घुसते हुए अपना एक्सेलरेटर के बगल से, और वो 2 फीट चौड़ा एक एक फीट में ऐसा पार्ट हो गया, मतलब ऐसे बीच से चीरा जैसा लगता है ना, तो एक पीस चला गया मेरे सीट से होते हुए सेकंड रो होते हुए बॉडी में घुस गया, गाड़ी के थर्ड रो के ऐसे, हाँ बॉडी में।
हम्म। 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 गाड़ी का। हाँ।
और एक जो 1 फीट का पीस था वो बाद में वो भी मैंने देखा, वो तो अभी रिसेंटली मैंने नोटिस किया कि वो मेरे सीट के नीचे से होते हुए सेकंड सीट में चला गया and that ripped my leg up front. वहीं के वहीं मेरी पैर, मतलब गाड़ी जब रुकती है मुझे 100% कॉन्शियसनेस आता है। फर्स्ट थिंग I saw, मेरा बड़ा बेटा आगे वाली डोर के बाहर खड़ा है। Then मेरा पैर दिखा मुझे, I notice कि gone. I don't know, by the grace of God I was not shouting और fainted और anything like, I was very normal. Then I looked at my wife, wife दिखी, मेरा छोटा बेटा मुझे नहीं दिखता है। मैं उसी हालत में फटाक से उठ के सेकंड रो में आता हूँ। I don't know how I did that without feeling any pain anything. मैं जाता हूँ, देखता हूँ नीचे मेरा बेटा नहीं दिखता है, then पीछे भी नहीं दिखता है। Then I saw कि कोई उसको मेरी वाइफ के गोद में दे रहा है। तभी जब दिख गया मुझे, मैं सेकंड रो में ही लेट गया एंड तभी मेरी वाइफ की नज़र पैर के ऊपर पड़ गई एंड she went literally, जैसे मेंटली ऐसा लॉस्ट 100% जो कहते हैं। एंड then मैं सेकंड रो में ही लेट गया, पैर ऊपर किया, रुमाल निकाला, घुटने में बांधा जितनी ताकत हो सकती थी। लकीली कैसा था, पीछे से दो एम्बुलेंस कहीं से एक ही ओनर का छोड़कर आ रहा था किसी को औरंगाबाद उधर कहीं ड्रॉप करके महाराष्ट्र में। And these guys saw me 8 minutes back, मैंने उनको साइड लिया था। Then I don't, मैं फिर मेरे आसपास एम्बुलेंस आया, ये तो मुझे नहीं पता, मुझे इतना पता है स्ट्रेचर किसी ने लाया, मैंने इतना बोला मैं आता हूँ, किसी ने जोर से बोला हिलो भी मत। Then ambulance में कब डाला, उसके बाद मुझे चेहरे और मैं कहाँ पर हूँ, the only thing I was clearly able to hear कि क्या बोल रहा है कोई। एंड then मुझे डालकर एम्बुलेंस में इमीडिएटली ले गए और मुझे वो बाद में बताते हैं कि 7-8 मिनट में I was not in, I can't tell वहाँ पर, मतलब मुझे फिर होश ओटी में आया जब एनेस्थीसिया पड़ा है। I was like telling continuously कि मेरी गलती नहीं थी तो फिर क्यों हुआ ऐसा। ये आज भी मुझे ये बहुत अंदर से खाता है कि यार
इस जगह दो चीज़ें ध्यान देने वाली हैं। एज पर ओनर, गाड़ी बैरिकेड से इनफ दूरी पर चल रही थी और उन्हें अचानक से ज़ोरदार आवाज़ सुनाई पड़ी जो SUV के राइट साइड फ्रंट से आई थी और इसी के बाद ये अनकंट्रोल होकर बैरिकेड्स में घुसते हुए चली गई। जैसा कि रिसेंटली सर ने बताया कि उन्होंने कुछ ऐसे केसेस पहले भी देखे हुए थे, इसलिए उनको इस चीज़ का कंसर्न था। उनमें से पहला केस ये है जिसमें एक हफ्ते के अंदर ब्रांड न्यू scorpio n के लेफ्ट साइड फ्रंट सस्पेंशन का अपर वेस्टबोन ज्वाइंट फेल हो गया था और इसका पहिया ऐसे ही बाहर आ गया था। दूसरा केस नागालैंड के दीमापुर से रिपोर्ट हुआ था जिसमें 6 महीने पुरानी scorpio n का लेफ्ट साइड फ्रंट व्हील चलते चलते अचानक से बाहर आ गया था और गाड़ी अनकंट्रोल होकर सामने से आ रहे XUV 700 में लड़ गई थी। तो इस जगह भी ऐसा होना कोई बड़ी बात नहीं है। खैर, दूसरी चीज़ जो ध्यान देने वाली है वो है इस बैरिकेड का डिज़ाइन। ना जाने कितने सारे एक्सीडेंट्स रेगुलरली सामने आते रहते हैं जिसमें ये बैरिकेड्स गाड़ियों के अंदर घुसकर उसे पूरा फाड़ देते हैं और पैसेंजर्स के बॉडी में भी घुस जाता है ये, जैसा यहाँ हुआ है। लेकिन फिर भी इस चीज़ को गवर्नमेंट सीरियसली नहीं ले रही है। आपने देखा होगा ये हर जगह ऐसे खुले रहते हैं, जबकि इनको या तो मोड़ कर ज़मीन में घुसाना होता है या फिर ऐसा ही बंद करना होता है, लेकिन इतनी सी चीज़ नहीं हो पाती है। इन्हीं बैरिकेड्स की वजह से विभाकर जी ने अपना राइट साइड वाला पैर गंवा दिया। हालांकि फॉर्चुनेटली इनकी फैमिली सेफली बच गई, उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा।
नाउ ये तो एक्सीडेंट हुआ हुआ, गाड़ी मेरी बहुत ही संदेहास्पद हालत में 8 घंटे बाद जल जाती है।
हम्म।
हाँ, ऑन the spot कुछ नहीं होता है, I will tell you, जलती नहीं है, वो जला दी जाती है। Got to know later part.
oh.
This is the worst part I would say कि मुझे एम्बुलेंस वाले जब मिलने आए थे तो they were quite curious to know कि मैं कौन हूँ, मैं what kind of personality I hold, because as per him he was, तब तक मैं उसको थ्योरी ही मान रहा था।
hmm. हम्म।
He came fourth day I remember, and he was telling कि साहब आप कौन हो, क्या करते हो। फिर वो मैं पूछा, पहले हाल चाल पूछा उसने सब, मैं बोला क्यों, मैं आप ही के जैसा साधारण आदमी हूँ।
हम्म।
He started telling कि साहब आपकी गाड़ी, मतलब एक एम्बुलेंस हमारा आगे चला गया था, मैं रुका हुआ था वहाँ आपका पैर का हिस्सा सब ढूंढने के लिए, जो हम नॉर्मली करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
फायर के भी लोग आ गए थे और पुलिस वाले भी आ गए थे। तब नहीं मिला था तो आपका ठीक, हमारा एक्सीडेंट 3:10 में हुआ।
हम्म।
उसका कहना था कि 4 बजे से कुछ पहले जब आपका पैर का एक हिस्सा और नहीं मिला हमें, तो हमने वाइंड up किया और तभी क्रेन लग गया था।
हम्म।
महामार्ग पे कोई भी एक्सीडेंट हो तुरंत गाड़ी हटती है। उसका दावेदारी था कि मैं 18 साल से यही काम कर रहा हूँ, यही लोकल हूँ, दिन रात यही देख रहा हूँ ना, गाड़ी जलती तो ऑन the spot जल जाती, टोइंग में कभी कोई गाड़ी मैंने नहीं जलते देखा। Then he had very next question कि आपका पेट्रोल था क्या? मैं बोला नहीं। तो बोलता है मैं लिख के देता हूँ, डीजल गाड़ी जल ही नहीं सकती, मैंने तो पेट्रोल भी नहीं जलते देखा है।
हम्म।
उनके लिए थोड़ा आश्चर्य की बात थी कि वो फिर उसने बोला कि साहब 10 बजे के बाद आपका गाड़ी जला है, जो लोकल बता रहे थे, और मैंने आज तक एक गाड़ी नहीं जलते देखा है टोइंग में। दूसरा, आपकी गाड़ी जहाँ थी वहाँ से मैक्सिमम आधा घंटा, क्योंकि क्रेन लगता है तो सीधा थाना आता है गाड़ी, और आपकी गाड़ी आधा घंटा छोड़िए, मेरे जानकारी में अगले 6 घंटे तक नहीं पहुँची थी।
हम्म।
Second, his point was, only thing I remember, मैं ओटी से बाहर आया था तो I was asking everyone कि किसी ने मेरी गाड़ी देखी क्या है। बस हम जो लोग हेल्प के लिए थे वहाँ पहुँचे हुए। एक ने बोला कि हाँ आपकी गाड़ी में है। मैंने उसको पहला ही चीज़ पूछा कि मेरी ड्राइवर साइड की व्हील इंटैक्ट थी क्या? उन्होंने बोला नहीं।
हम्म।
नेक्स्ट डे मुझे एक न्यूज़पेपर का लिंक मिला, उसमें भी मुझे दिखा व्हील नहीं है।
हम्म।
And this ambulance guy was telling कि फिर उसको भी मैंने वहीं पर कट करके पूछा कि अच्छा ये बताओ, आपने देखा सब थे, मेरी व्हील कहाँ?
हम्म।
और we were climbing a slope ऊपर की तरफ, और उधर ना कोई कलवर्ट कुछ भी नहीं था। तो he said कि साहब आपका आगे का व्हील जो है बहुत आगे जाके गिरा हुआ था, मतलब वो दोनों रोड के बीच का मीडियन रहता है ना, उसमें काफी दूर जाकर था।
हम्म।
एंड he said कि उसमें डिस्क ब्रेक सब, बैरिंग फेयरिंग सब था उसमें, मतलब पूरी असेंबली बाहर आ गई। गाड़ी तो जलने से महकर में, ये महकर नाम के जगह है बुल्ढाना में। He was telling कि साहब जल नहीं सकता है ये कभी किसी भी हालत में, हमारे यहाँ पहला है ऐसा, इसलिए मुझे अजीब लग रहा है। मुझे ऐसा लगता है ये गाड़ी डेफिनेटली, क्योंकि जीपीएस कोऑर्डिनेट निकाला तो It all कैसा है कि जो लोकेशन है उससे जो एग्जिट टोल प्लाजा है, अब आप सोचो क्रेन लगी वो 9 किलोमीटर दूरी तय करने में, अब बताता हूँ, मेरे पास टोल का डिडक्शन का टाइमिंग देखा, 4 बजे क्रेन लगती है, 8:55 में टोल डिडक्शन होता है वहाँ।
हम्म। हम्म
Will it take almost 5 hour to travel just 9 kilometre, वो भी एग्जिट है एक्सप्रेस वे का, बीच में कहीं नहीं है कुछ। Then वहाँ से गाड़ी जलाई जाती है 1.25 किलोमीटर आगे लगभग, और आबादी से 2 किलोमीटर पहले, ऐसा लगभग ऐसा आप बोल लो। Then गाड़ी जलती है लगभग 11 बजे। वो कैसे होता है, मेरे कजिन आता रहता है, ही सॉ व्हीकल। कहने का मतलब ये सब हुआ। अभी उसका किसी का भी ये कहना था कि गाड़ी पुलिस कस्टडी में कभी नहीं जल सकती है। पुलिस के साथ, पुलिस में बोला ना, साइड पे पुलिस थी वहाँ सब पूरा, उनका एक दो नहीं, ऐसे वो 5-6 लोग रहे होंगे। बाद में मुझे फिफ्थ डे एक वीडियो मिलता है जिसमें दिखता है कि पुलिस वाले और फायर वाले मिलकर वो बैटरी डिस्कनेक्ट किया उन्होंने प्रॉपरली, साइड पे ही करते हैं वो, डिस्कनेक्ट कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। हम्म हम्म
Then I got to know कि it's no longer theory. Then इतना ही नहीं हुआ, महिंद्रा they kept ma'am, मैंने in fact very first day I called, जब ओटी से बाहर आया तो I called the sales fellow जिसने मुझे बहुत असिस्ट किया था खरीदने के टाइम, बाद में भी फर्स्ट सर्विस कराना है और मैं एक कॉल करता, बंदा 2-3 कॉल करता।
हम्म।
Called him for the help कि ऐसा ऐसा हो गया है, and this guy asked me thrice कि लोकेशन क्या है, लोकेशन कंफर्म की। And as a matter of fact next day भी कॉल किया, but he never return a call to. I was very much surprise कि जो बंदे ने मुझे इतना हेल्प किया, how come he did not call me even once, knowing कि इतना बड़ा घटना हुआ।
ये आपने तब कॉल किया जब गाड़ी जल गई थी?
Then नहीं, मैंने 9:45 बजे रात को किया है कॉल उनको। गाड़ी तो 11 बजे के बाद जली है, I don't know इस बीच में गाड़ी कहाँ कैसे थी ये नहीं पता। और मुझे तो इनफैक्ट नेक्स्ट डे पता चला गाड़ी जल गई है, जब मैंने अपने कजिन को भेजा कि यार तुम उसमें से कुछ सामान निकालो, जिधर ब्लड वगैरह होगा वो सब हाथ में मत लगाना, छोड़ देना।
हम्म हम्म
और एक चीज़ अच्छा था कि फायर डिपार्टमेंट वालों ने साइड से जो उनको मोटा मोटा सारा, हाँ क्योंकि हम शादी में जा रहे थे, तो होल आइडिया है वैसे, तो उन्होंने मोटा मोटा सारा सामान निकाल कर पुलिस के साथ पहुंचा दिया था।
हम्म हम्म हम्म।
यहाँ पर आप कायदे से ध्यान दीजिएगा कि गाड़ी का एक्सीडेंट दोपहर में 3 से 4 बजे के बीच में हुआ है और तब ये पूरी तरह से सही सलामत थी, मतलब सिर्फ जो डैमेज आया था वो लड़ने की वजह से आया था। और इसी के बाद पुलिस भी आ गई थी और उन्होंने इसकी बैटरी वगैरह डिस्कनेक्ट किया और गाड़ी को कस्टडी में ले लिया। 4 बजे के आसपास गाड़ी को क्रेन से टो किया गया और उसे 9 किलोमीटर की दूरी तय करने में 5 घंटे लग गए और ये चीज़ टोल डिडक्शन से पता चली।
अब ऐसा क्यों हुआ वो नहीं पता, लेकिन उसी के जस्ट 1 किलोमीटर आगे करीब 11 बजे के आसपास SUV में आग लग गया और ये पूरी तरह से जलकर राख हो गई। एक्सीडेंट हुआ 3 बजे के आसपास और गाड़ी जली 11 बजे के आसपास। इन दोनों में 8 घंटे की गैपिंग है और जनरली आपने देखा होगा एक्सीडेंट के तुरंत बाद ही गाड़ियों में आग लग जाता है, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं हुआ है। हालांकि पुलिस ने बताया कि शॉर्ट सर्किट की वजह से ऐसा हुआ है, लेकिन किसी को इस पर भरोसा नहीं हो रहा क्योंकि लोगों ने पहली बार ये देखा था। हालांकि हो सकता है ऐसा कुछ सिचुएशन क्रिएट हुआ हो, लेकिन ओनर का मानना है कि गाड़ी जानबूझकर जलाई गई है।
पहुंचा दिया था। कहने मतलब भाई ने मुझे नेक्स्ट डे बताया, then only he said कि आपका पैर का एक हिस्सा इस सीट के नीचे है, इधर हड्डी और उसका जला पड़ा हुआ है। पुलिस वाले भी उनका रोल बहुत नेगेटिव था लेटर जब तो I was telling कि मैंने महिंद्रा के बंदे, फिर नेक्स्ट डे मैंने कस्टमर केयर को कॉल किया महिंद्रा का एंड I inform कि ऐसा ऐसा हुआ है, काइंडली आप जो भी रिकॉल है उसको बहुत सीरियसली लो एंड क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ उसमें कई फैमिली घूम रही है, हमारे जैसा कोई इस हालत में आए। I said very clearly and very next day morning somebody came. हाँ, I was told by my same night कि कोई हमारा बंदा जाएगा मिलने के लिए महिंद्रा से, बट कोई बंदा आता है एंड he introduce कि मैं फला फला सर्विस सेंटर का मैं मैनेजर का दोस्त हूँ, मेरे दोस्त ने बोला है कि एक बार जाके देख लो, ऐसा ऐसा हमारे कस्टमर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
Anyway he was there, I was telling, I was quite clear कि नहीं, this is how it all happened. This guy after an hour he said कि मैं थाने होते हुए चला जाऊंगा।
हम्म।
He did not introduce himself who he is. I just remember I noticed उसके शर्ट पे XUV 700 लिखा हुआ था एंड वो थाना जाता है एंड then police हमारे अगेंस्ट हो जाती है बिल्कुल।
hmm, अच्छा।
अगेंस्ट इन the sense के रिलेटिव जाते हैं जो एक दिन पहले, मतलब मैंने भाई को बोला कि एक काम करो, चेसिस नंबर का फोटो लो और वीडियो बनाओ इसका।
हम्म।
तो next day it was like कि हम तो ओनर के अगेंस्ट केस करेंगे, दारू पी के चला रहा था। As a matter of fact I don't drink, मैं रोड लाइफ में हाथ भी नहीं लगाया कभी।
अच्छा।
दे वर प्रेसिंग कि फिर लिख के दो कि ओनर ड्राइवर को कुछ नहीं हुआ तो हम देंगे FIR, और दे वर लाइक कि लिख के दो कि गाय आ गई थी तो इसके वजह से।
हम्म। अच्छा।
And then my relative said कि are you with your mind की एक्सप्रेसवे पे गाय आएगी and why you are pushing है, हमें सिंपल सा जो हुआ उसके ऊपर FIR चाहिए।
हम्म।
They were reluctant. One good night किसी बंदे ने, कांस्टेबल ने इनको बोला कि आप क्यों दौड़ रहे हो रोज रोज, ना आपको FIR मिलना है ना पंचनामा, कुछ भी नहीं, यहाँ तो महिंद्रा रोज 3 दिन से आ रहे हैं, उनके लोग आ रहे हैं। And then these guys came somewhere around 11:45 बजे रात को हॉस्पिटल कि भैया ऐसा ऐसा हो रहा है।
हम्म।
Then I said stop going, it doesn't make sense. That's how, and that literally pointed very clearly. And then somebody on latter part was telling me कि this kind of launches go by very root level. अभी कैसे एक्सीडेंट हुआ होगा, पुलिस वालों ने नियरेस्ट डीलर को कॉल किया होगा, they came with all sort of authority कि भाई नया मॉडल है, it will go for toss इनका brand image and all this kind of thing happens, and it looks pretty much on the same line. I don't know what happened, what made them to burn the vehicle and all, but ये जो second part problem है कि I don't have proof. ऐसा जो होता है ना recorded ऐसा statement या you have video कि हाँ फलाने बोला, but this is how things are going. Then I said कि leave, and then they were harassing like anything police. मैंने one fine day बहुत मुश्किल से बैठकर सारा स्टेटमेंट लिख कर दिया, वो थाने में भी गया। They never wanted to put the version what I wrote. अरे वो तो इन्वेस्टिगेशन है, बाद में आप करोगे या महिंद्रा आएगी डिफेंड करेगी, मतलब they were going like anything left right, लिख के दो। ये यहाँ तक कि इनकी गाड़ी में ही बैठ कर गए साइट पर, एंड that's how site से इन्होंने कुछ फोटो वगैरह उठाए कि एक्चुअल जहाँ एक्सीडेंट हुआ था। And it happened I think third day और सो। They were like कि इधर मतलब ऐसे तो मिलेगा नहीं, पैसा लगेगा। One of my relative was RBI class 1 officer, he said how, ऐसे तो देश लूटने की बात है। Anyway they did not like. बाद में उन्होंने कुछ भी नहीं दिया, हम तो चले आए। उसके बाद पुलिस का ये बिहेवियर देख के अगेन I called Mahindra कि boss one of the guy came and this is now what is happening. And then I got to know in second call कि this guy is telling me, means आप सोचो what gravity I am talking about in very first call कि ऐसा ऐसा हुआ, राइट खींच गई, एक्सीडेंट हुई, मेरा पैर चला गया। मैंने रिकॉल के ऊपर उनको स्ट्रेस दिया था। They said कि हम फ्री ऑफ कॉस्ट तो कर देंगे आपका गाड़ी। मैं बोला मैं किस काम का यार, गाड़ी जब जलकर राख हो गई तो किस काम का मेरे। मैं पुणे आता हूँ 8 दिन के बाद। I was very frustrated कि यार, and I went by emotion like Indian company, Indian brand, they are trying to make something good, let's go for it. Otherwise I had some other brand in my mind. Until 13 day मुझे एक कॉल आता है कि महाराष्ट्र का सर्विस हेड हूँ, मैं मिलना चाहता है। एंड he was pressurising कि डीलर का सीईओ आएगा। I said why dealer CEO and all. He was telling नहीं नहीं वो आएंगे। मैं बोला मेरा डीलर से कोई ग्रीवांस ही नहीं है, मैंने डीलर के अगेंस्ट तो कुछ बोला ही नहीं है। Then he was like नहीं आएगा वो, आप सुन लीजिएगा। I said मैं क्यों सुनूं डीलर का, I doesn't want anyone, I want representative from Mahindra, I don't want dealer. Then he started making, they will help you out in claim and all. I said मुझे नहीं चाहिए क्लेम, मेरा फोकस भी नहीं है अभी, I will see later क्या करना है। This guy came and this guy is telling कि फिर he was here for 2.5 hours. वो सिर्फ पंचनामा दिया है एंड that to काफी प्रेशर डालने के बाद they have given, and it's a very neutral, but they haven't mentioned the timing उसमें। मैं सीरियसली बोलूँ तो I follow very, I reached out to Bombay का one of the famous YouTuber. I saw he was equally disinterested because he reviewed the same vehicle and they get hotel stay and all, right? किसी ने इंटरेस्ट दिखाया but never reverted. That really hurts.
अब इस जगह आप कायदे से ध्यान दीजिएगा कि पुलिस पहले दिन यानी एक्सीडेंट के दिन कोऑपरेट कर रही थी, लेकिन उसके बाद उनका बिहेवियर बिल्कुल चेंज हो गया। और एज पर ओनर ये तब हुआ जब महिंद्रा के लोग आकर उनसे मिले। पुलिस वालों ने FIR register नहीं किया। इनफैक्ट वो ओनर पर दबाव बना रहे थे कि वो अपने रिपोर्ट में ये लिखवाएं कि अचानक से सामने गाय आ गई थी, इसीलिए एक्सीडेंट हो गया, व्हील निकलने से नहीं हुआ है। इसके अलावा उन्होंने ये भी बोला कि ओनर इस पर ज़्यादा कुछ सवाल जवाब करेंगे तो उल्टा उन पर FIR कर दिया जाएगा कि वो ड्रंक होकर गाड़ी चला रहे थे। अब आप बताइए, कोई अपनी वाइफ और दो बच्चों के साथ ट्रिप पर जा रहा है और वो ऐसे दोपहर में पीकर गाड़ी चलाएगा? और वो सब तो छोड़ दीजिए, पुलिस के पास इसका कोई प्रूफ थोड़ी था, जैसे कोई medical एग्जामिन या कुछ भी। वो तो ऐसे ही डराने के लिए बोल रहे थे ताकि ओनर अपना स्टेटमेंट चेंज कर दें। हालांकि विभाकर जी ने ऐसा नहीं किया, इसलिए FIR register नहीं हुआ। बहुत मुश्किल से सोर्स लगाने के बाद पुलिस ने पंचनामा दिया है। लास्ट में एक और चीज़ है जो ध्यान देने वाली है, और वो है इस पूरे इंसिडेंट में महिंद्रा का बिहेवियर। गाड़ी लेते समय और सर्विस के टाइम जो बार बार फ़ोन करते थे, एक्सीडेंट के बाद उनका फ़ोन नहीं उठ रहा था। इसके अलावा इतनी बड़ी चीज़ हो गई, महिंद्रा के रिप्रेजेंटेटिव में से इनसे कोई मिलने तक नहीं आया और ना ही फ़ोन किया। इनफैक्ट विभाकर जी ने ही सारी चीज़ें कस्टमर केयर को कॉल करके बताई और उन्होंने ये भी बोला कि आप इन गाड़ियों को रिकॉल करवाइए ताकि कोई और फैमिली जो स्कॉर्पियो एन से चल रही है उनके साथ ऐसी अनहोनी ना हो। खैर विभाकर जी की चीज़ों को किसी ने सीरियसली नहीं लिया। डीलरशिप वाले अपना बंदा भेजे थे मिलने के लिए, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं था, वो सिर्फ फॉर्मेलिटी कर रहे थे। अभी एक महीने के अराउंड हो गया है इस एक्सीडेंट का और सब कुछ वैसा का वैसा ही पड़ा हुआ है और ओनर भी अभी इस हालत में नहीं है कि वो कुछ आगे कर पाएँ। लेकिन ये बहुत ही सीरियस मैटर है। जिस तरह से सर ने बताया है, वाकई में ये बहुत खतरनाक था। महिंद्रा को इस केस पर ध्यान देना चाहिए और उन्हें गाड़ी की जांच करवानी चाहिए, क्योंकि सर के साथ यहाँ काफ़ी ज़्यादा बुरा हुआ है। इससे ज़्यादा वर्स्ट और कुछ नहीं हो सकता है। और गाड़ी में ऐसी चीज़ें लगी रहीं तो किसी की पूरी फैमिली भी इसमें ख़त्म हो सकती है। इसलिए कंपनी को थोड़ा सीरियस होना चाहिए। बाकी इतना भयानक एक्सीडेंट हुआ है और महिंद्रा के किसी ऑफिशियल ने मिस्टर विभाकर मिश्रा जी से कांटेक्ट नहीं किया, ना ही उनके चीज़ों को सुना। ये बहुत ही दुखी करने वाली बात है। बाद में जो रिपोर्ट आता कि पहिया अपने आप निकला या लड़कर निकला, गाड़ी अपने आप जली या जलाई गई, वो सब एक अलग पार्ट हो गया। लेकिन एटलीस्ट स्टार्टिंग में कंपनी को सपोर्ट दिखाना चाहिए था। लोग सब कुछ छोड़कर इंडियन ब्रांड्स की तरफ जाते हैं ताकि उनका फ़ायदा हो, हमारे देश का फ़ायदा हो, लेकिन शायद वो हमारे बारे में नहीं सोचते हैं, इसीलिए लगातार ऐसी चीज़ें सामने आती रहती हैं। खैर, इस वीडियो को बनाने का मोटिव किसी ब्रांड को या कार को डिफेम करना नहीं है। सिर्फ महिंद्रा से इतना रिक्वेस्ट है कि वो ओनर से कांटेक्ट करें और उनकी बातों पर और चीज़ों पर ध्यान दें। मैं इस इंसिडेंट को विभाकर मिश्रा जी से ट्वीट भी करवाऊंगा और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि उसे ज़्यादा से ज़्यादा रीट्वीट करें। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इसके अलावा गवर्नमेंट से भी रिक्वेस्ट है कि वो हाईवेज़ बनाने के साथ साथ और भी चीज़ों पर ध्यान दें, वरना एक्सीडेंट्स, कैजुअलिटीज़ और मेजर इंजरीज़ के नंबर्स कभी भी कम नहीं होंगे, ये हर साल बढ़ते जाएंगे। इसी के साथ आपसे रिक्वेस्ट है कि गाड़ी में DASHCAM ज़रूर लगवाएं ताकि ऐसे सिचुएशंस में आपके पास एक सॉलिड प्रूफ हो। बाकी आपका इस पूरे इंसिडेंट पर क्या मानना है comment में बताइए।